एक छोटा सा एक्सपीरियंस मैं आप लोगों को शेयर करना चाहूँगा। जब मैं यूरोप में आया था तो मुझे आते ही यहाँ पर किसी ने एडवाइस किया था। तीन शब्द उन्होंने मुझसे बोले थे कि इन तीन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा यहाँ पर आकर। इसमें सबसे पहले आता है देखो, सीखो और बचो। अब उस टाइम तो मुझे ये चीज़ नहीं पता थी वो उन्होंने मुझे ऐसी बात क्यों बोली है, बट अब जब मुझे एक साल होने वाला है यहाँ पर तो मुझे ये बात समझ आ रही है कि उन्होंने ऐसी बात क्यों बोली थी। देखो, देखो का इसमें मतलब क्या था उनका कि उन लोगों को देखो जो आप लोग से ज़्यादा कमा रहे हैं। आप यहाँ पर एक छोटी मोटी जॉब करके जो आप सैलरी कमा रहे हो और आपके साथ वाले जो आपके साथ आए थे या आपसे पहले थोड़ा बहुत आए थे वो कैसे आपसे ज़्यादा कमा रहे हैं। तो देखने का मतलब ये था। सीखो क्या कि कभी भी छोटी मोटी जॉब के पीछे पागल मत हो। अगर आप सोचते हो कि आप क्लीनिंग की या वेटर की या छोटी मोटी जॉब कर रहे हो और आप एक डेढ़ लाख रुपए कमा रहे हो तो आपके लिए इनफ है। नहीं, कोई एक ऐसी स्किल सीखो जिसमें आप मास्टर कर सको और उस मास्टर करने के बाद जब आप उसमें कमाओगे तो वो एक दो लाख रुपए आपको बहुत कम लगेगा। ठीक है, बच्चों का उसमें क्या मतलब था कि जो लोग आपके साथ हैं या फिर आपके नोन है या कोई रिलेटिव है या आपके कोई दोस्त है यहाँ पर, तो उनसे बच के रहना होगा आपको, क्योंकि यहाँ पर कोई किसी का नहीं होता भाई, सब अपने काम से मतलब रखते हैं, सबको अपने काम से काम होता है। ठीक है, तो बचने का मतलब ये था कि उन लोगों से बच के रहो जो आपके खिलाफ हैं या आपको नेगेटिव करते हैं, उन लोगों से बचकर आपको रहना है। तो ये तीन रूल थे जो उन्होंने मुझे समझाए थे और ये मेरी लाइफ में बहुत काम आए हैं। आप लोग भी अगर कहीं यूरोप में आ रहे हो या किसी और कंट्री में जा रहे हो तो इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना कि तीन वर्ड अपने दिमाग में बिठा के रखना, देखो, सीखो और बचो। Thank you so much.